हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे LCM. LCM is lowest common multiple. LCM एक ऐसा नंबर होता है जो हमारे दो या दो से ज़्यादा नंबर्स का एक सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल होता है। ठीक है, तो आज हम इसके थ्री टाइप्स देखेंगे कि एलसीएम फाइंड आउट करने के हमारे पास तीन टाइप होते हैं। First is LCM through multiples, second LCM through five prime factorization, इनके फैक्टर्स करके फिर हम एलसीएम फाइंड आउट करते हैं। Third is LCM through common division method. तो आज हम करेंगे मल्टीपल्स से एलसीएम फाइंड आउट करना। तो देखिए, जैसे हमें थ्री एंड फोर का एलसीएम फाइंड आउट करना है तो हम मल्टीपल्स करेंगे। थ्री के मल्टीपल्स हम लिखेंगे three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty one, twenty four, twenty seven, thirty. ये हमारे मल्टीपल्स हैं। हम नेक्स्ट भी लिख सकते हैं। फिर हम लिखेंगे फोर के, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा twenty, four six twenty four, four seven जा ट्वेंटी एट, फोर एट जा थर्टी टू, फोर सिक्स नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टेन जा फोर्टी। तो ये हमने टेन तक टेबल टाइप हमने लिख लिया। मल्टीपल्स तो आपको पता ही है, टेबल्स होते हैं। तो हमने जैसे इसके टेबल लिख लिए। अब इनमें कॉमन क्या आ रहा है, देखिए इसमें ट्वेल्व कॉमन आ रहा है और इसमें ट्वेंटी फोर कॉमन आ रहा है। देखा, ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर दोनों में कॉमन आ रहा है। तो हमें लेना है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल हमारा क्या है, ट्वेल्व। तो twelve is our answer. Okay, ये हमारा मल्टीपल्स के अकॉर्डिंग। If हमारे पास थ्री नंबर्स का आ जाए, थ्री फोर फाइव, तो हम तीनों नंबर्स के मल्टीपल्स लिखेंगे। फिर जो उनमें सबसे पहला जो उनका कॉमन मल्टीपल आ रहा है, जैसे कि इसमें सबसे पहला कॉमन क्या आ रहा है हमारे पास ट्वेल्व, सेकंड हमारा ट्वेंटी फोर है। नेक्स्ट उसके बाद भी हमारे कई मल्टीपल्स आ सकते हैं, बट हमें लोएस्ट लेना है, तो हमें लोएस्ट मीन सबसे पहला, तो हमारा सबसे छोटा मल्टीपल है हमारा ट्वेल्व। ठीक है, तो नेक्स्ट हम करेंगे फैक्टराइजेशन से, प्राइम फैक्टराइजेशन। देखिए प्राइम फैक्टराइजेशन आपने पहले भी पढ़ा है कि हम इसके फैक्टर्स करते हैं। तो जैसे हमने three three and four number ही ले लेते हैं, थ्री एंड फोर, इसी को एग्जाम्पल लेके आप सम करेंगे सारे। तो देखिए जैसे हमने थ्री एंड फोर नंबर लिया, इसी का ही हमें एलसीएम फाइंड आउट करना है प्राइम फैक्टराइजेशन से। तो सबसे पहले तो हम इसके फैक्टर्स करेंगे। देखिए थ्री के फैक्टर्स हमारे क्या होते हैं, हम ऐसे ले लेते हैं फैक्टर्स, ठीक है, एंड फोर के हम फैक्टर्स ले लेते हैं।
देखिए थ्री के फैक्टर हमारा थ्री किसी के टेबल में नहीं आता, थ्री वन जा थ्री होता है। फोर हमारा टू के टेबल में आता है, टू टू जा फोर, then to one जा टू। जब तक वन नहीं आता हमें कंटिन्यू करना होता है फैक्टर्स। तो देखिए थ्री के फैक्टर हमारे हो गए थ्री इंटू वन, फोर के हो गए two into two into one. Okay, तो इसमें क्या होता है कि एलसीएम हम लेते हैं जो हमारा कॉमन आ रहा है। अब देखिए कॉमन तो इसमें वन ही आ रहा है, कॉमन तो वन आ गया। ओके, फिर इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे हम एचसीएफ में मल्टीप्लाई करते हैं तो जो कॉमन आ रहे हैं उनकी मल्टीप्लाई, बट लो एलसीएम में क्या होता है, जो कॉमन आ रहा है उसे तो वन टाइम लेना है। जैसे वन वन कॉमन आ रहा है तो उसको तो एक ही बार लिखेंगे, बट जो कॉमन नहीं आ रहा उसे हम जितने हैं उतनी बार ही लिखेंगे। जैसे थ्री नहीं आ रहा कॉमन तो थ्री लिख दिया, टू नहीं आ रहा तो टू लिख दिया, फिर ये टू नहीं आ रहा तो टू लिख दिया। मीन्स जो चीज़ कॉमन आ रही है उसे वन टाइम लिखना है, बाकी जो बच गया उसे एज it is multiply में लिखना है। तो ये हमारा हो गया वन थ्री जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो इससे भी हमारा आंसर ट्वेल्व आया। लाइक हम इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं कि हमने इसी में हम एलसीएम में एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हमने लिया टू फोर एंड सिक्स, इसका एलसीएम लेते हैं हम। अब टू के फैक्टर्स करेंगे, फोर के करेंगे एंड सिक्स के करेंगे। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, वन तक हो गया। अब टू के फैक्टर है हमारे टू इंटू वन, फोर के हमारे हैं two into two into one, six के हमारे two into three into one. तो देखिए इनमें कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है वन आ रहा है, वन तो आता ही है सब में कॉमन, टू भी आ रहा है, ध्यान से देखिए इसमें टू आ रहा है कॉमन, तो टू तो वन टाइम लिख दिया हमने। इन सब का जो कॉमन आ रहा है इन सब का तो हमने एक बार टू लिख दिया, बाकी हमारे पास क्या बच गया, टू एंड थ्री बच गए। अब ये भी हमारा कॉमन है, ये भी हमारे कॉमन है, हमने वन वन टाइम लिख दिया इनको, बच क्या गया हमारे पास टू एंड थ्री, उनको एज it is लिख दो। तो हमारा क्या आ गया एलसीएम, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व। ओके, तो इस टाइप से हमारा होता है एलसीएम। I hope आपको समझ आ गया होगा एलसीएम और एचसीएफ में डिफरेंस भी है हमारा कि कैसे डिफरेंस था। जो उनमें कॉमन आता है सिर्फ हमने वही लेना होता है एचसीएफ में, बट एलसीएम में हमने जो कॉमन आ रहा है वो तो लेना ही है वन टाइम, जो बच गया उसको भी हम लेते हैं। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट हम मेथड नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay, thank you.